हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे बेड पर चला हुआ पेन हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, चाहे वो ताज़ा निशान हो या फिर पुराना निशान हो। दोस्तों, बच्चे सभी के घर में होते हैं और शैतानी भी सभी बच्चे करते हैं। ज़्यादातर ना सभी बच्चों को आदत होती है दीवार पे पेन चला देते हैं या फिर कहीं भी जहाँ उनका मन करता है ना वो पेन चला देते हैं। तो दोस्तों, बेड पे अगर वो पेन चला देते हैं ना और उसके बाद उसको आप रिमूव करो तो वो ईजिली रिमूव नहीं होता है। तो दोस्तों यूट्यूब पर मैंने बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखी जिसमें बताया गया कि डिओड्रेंट या फिर थिनर की मदद से ना आप बहुत इजीली पेन के निशान को रिमूव कर सकते हैं। तो आज मैं भी यही करने वाली हूँ और उसका रिजल्ट क्या मिलता है ना वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो दोस्तों डिओड्रेंट मैंने ले लिया है। अब आपको इसको अप्लाई कैसे करना है, जहाँ भी पेन का निशान लगा हुआ है ना उसके ऊपर आप डायरेक्टली इसको स्प्रे कर दीजिए। स्प्रे करने के बाद आप कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लेना, कोई भी साफ कपड़ा हो या फिर कॉटन ही हो, उसकी मदद से आपको इसको हल्के हल्के हाथों से रब करना है। दोस्तों, जैसा कि मैंने यूट्यूब पे वीडियो में देखा था, बिल्कुल वही स्टेप बाय स्टेप वही चीज़ें बता रही हूँ मैं आप लोगों को। अब ये निशान तो बिल्कुल नहीं छूटा है, ये एज इट इज़ वैसा ही है। मुझे लगा शायद ये पुराना निशान है तो इसीलिए नहीं छूटा होगा, लेकिन जो हैंड टू हैंड के निशान होते हैं ना, चलिए वो हम देख लेते हैं उस पर ये असर करता है या नहीं करता है। ये देखिए दोस्तों, पेन से मैंने यहाँ पर निशान बनाया है और इसके ऊपर मैं स्प्रे कर देती हूँ। दोस्तों, ये जो स्प्रे है ना ये ख़त्म हो गया है, अब मैं दूसरा स्प्रे ले रही हूँ आपके सामने। दोस्तों, मैंने दूसरा स्प्रे ले लिया है और पेन के निशान पर मैं इसको अच्छे से स्प्रे कर ले रही हूँ। और वो जो पुराना निशान है ना, जो अल्फ़ाबेट्स बने हुए हैं, सिर्फ वही पुराना निशान है, उसके ऊपर भी मैंने दोबारा से स्प्रे कर दिया है। अब ये सारे ना अभी के निशान हैं और ये शायद रिमूव हो जाएँ। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से रब किया है, लेकिन अभी भी ना दोस्तों ये थोड़े बहुत रिमूव हुए हैं, मतलब फिफ्टी परसेंट रिमूव हुए हैं, अभी भी पूरी तरीके से रिमूव नहीं हुए हैं। चलिए हम दोबारा से इस पर स्प्रे करके दोबारा से इसको रब करके देख लेते हैं। चलिए दोस्तों, मैं डिओड्रेंट को दोबारा से स्प्रे कर देती हूँ निशान के ऊपर। और अब यहाँ पर मैंने लिया है स्क्रबर, इसकी मदद से मैं हल्के हल्के से इसको स्क्रब करने वाली हूँ। ये देखिए, हल्के हल्के हाथों से मैं इसको स्क्रब कर रही हूँ, लेकिन दोस्तों निशान हल्के हुए हैं लेकिन पूरी तरीके से रिमूव नहीं हुए हैं। और जो पुराना निशान है ना वो एज इट इज़ है दोस्तों, उसका कुछ नहीं बिगड़ा है। तो जो भी रिज़ल्ट था मैंने आपके सामने आपको दिखा दिया है दोस्तों, यही रिज़ल्ट था। मैं आप लोगों के साथ फेक वीडियोस कभी नहीं बनाती हूँ। जो अभी के निशान थे वो तो काफ़ी हद तक रिमूव हो गए हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये रिमूव नहीं हुए हैं। तो दोस्तों, अगर आपको पता हो कि पेन के निशान leather ke bed से या फिर rexine ke bed से कैसे हटते हैं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताना। और मुझे भी अगर इसका कोई तरीका पता चला ना तो मैं भी आप लोगों के साथ इसकी वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज के द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और वीडियो को शेयर कीजिए।